बहुत समय पहले एक जंगल में तरह तरह की पक्षी अपने बनाए घोंसलों में रहती थी, पैसे कमाकर अपना घर चलाती थी। पर फिर अचानक ना जाने ऐसा क्या हुआ कि उस जंगल में अकाल पड़ गया। लूसी आ, तुम जाकर घर के लिए अनाज और सब्ज़ियाँ लेकर आना।
क्या इतनी जल्दी अनाज खत्म हो गया?
और नहीं तो क्या, दो महीने पहले लाया हुआ था अनाज, अब तक थोड़ी रहेगा, जाकर ले आना।
अच्छा ठीक है, मैं जाकर ले आता हूँ।
फिर लूसी घर से निकला घर के लिए सामान लाने। वो बाज़ार में मही चील की दुकान पर रुका।
मही चील जी? अरे लूसी तुम बताओ क्या बात है? अरे मही चील जी ये क्या दुकान खाली क्यों है? लूसी क्या तुम नहीं जानते? नहीं तो। क्या तुम जानते नहीं कि जंगल में अकाल पड़ा है? अनाज तो दूर की बात, अब तो कईयों के पास पीने के लिए पानी भी नहीं बचा। कई दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। अच्छा, मैं तो इस बात से अनजान था। ना जाने ये मुश्किल घड़ी और कितने दिन चलेगी।
इन अकाल परिस्थिति में जूझ रहे सभी पक्षी इकट्ठा हुए। समझ में नहीं आता इन परिस्थितियों से कैसे उभर कर निकले। हमारे बच्चे तो भूख से तिल मिला रहे हैं। हाँ सही कहा, मेरी बेटी भी बहुत तड़प रही है। हम बड़े जैसे तैसे बर्दाश्त कर भी ले।
मेरे पास एक उपाय है।
कैसा उपाय?
हमारे जंगल के अंत में एक नदी बहती है, अब भी वो पानी से लबालब भरा हुआ है।
तो चलो जल्दी जाकर पानी भर लाते हैं, कम से कम अपनी प्यास बुझा लेंगे।
पर एक बहुत बड़ी समस्या है। कैसी समस्या? उस नदी के किनारे एक पेड़ है जहाँ चीचू कवि अपने घोंसले में रहती है। वो नदी के पानी की पहरेदारी करती है। वो नदी का एक बूंद पानी भी किसी को लेने नहीं देती।
फिर भी हम अपनी ओर से कोशिश करेंगे, अपनी परिस्थिति के बारे में उसे समझाएंगे और उसे पानी देने के लिए कहेंगे। हाँ सही कहा, चलो चलते हैं। फिर सभी पक्षी साथ में मिलकर जंगल के बाहर रहे उस नदी के किनारे जाने के लिए निकले। पर दूसरी ओर चीचू कवि के मन में
जंगल में अकाल की परिस्थितियां चल रही है, पीने के लिए पानी नहीं और खाने के लिए अनाज नहीं, और यहाँ नदी में तो पानी लबालब भरा है। अगर कोई मुझसे आकर पानी पूछेगा तो ठेंगा दूंगी ठेंगा। चीचू कवि जी, चीचू कवि जी, कौन हो आप सब और मेरे घर क्यों आए हो?
हमारे यहाँ जंगल में अकाल ने तांडव मचा कर रखा है। घर में बूंद पानी भी नहीं, बच्चे प्यास से तड़प रहे हैं। क्या आप थोड़ा सा पानी अपने नदी से हमें लेने देंगी?
क्या कहा? मैं तुम सबको पानी दूं? अगर मैं तुम सबको पानी देती रहूंगी तो क्या इस नदी में पानी बचेगा भी? मुझसे मदद की कोई उम्मीद मत रखना। चलो निकलो यहाँ से।
देखिए, आप दिल बढ़ाकर हमारी मदद कर दीजिए।
अच्छा, तो पानी के बदले तुम सब मुझे अनाज दे दो। अगर ऐसा होगा तभी मैं पानी लेने दूंगी।
अरे ये क्या बात हुई, हमारे पास पानी तक नहीं है तो भला हम आपको अनाज कहाँ से देंगे?
अगर तुम मुझे अनाज नहीं दे सकते तो मैं तुम्हें पानी नहीं दे सकती।
यूं निष्ठुर चीचू कौवा ने उन्हें पानी देने से मना किया। बेचारी सारी पक्षी वहाँ से हताश होकर वापस आ गई। हमने कितनी कोशिश की फिर भी उसका कोई फायदा नहीं हुआ। अरे लगता है वहाँ पर मटका है और क्या पता उसमें पानी भी हो। ये सोचकर चिड़िया उस मटके के पास गई। अरे इसमें तो पानी नहीं है। अच्छा तो क्या तुम्हें पानी चाहिए? अरे ये कैसा गजब है, मटका बात कर रहा है। हाँ मैं कोई मामूली मटका नहीं बल्कि जादुई मटका हूँ। लगता है तुम्हें बहुत प्यास लग रही है, क्या तुम्हें पानी चाहिए? हाँ, पर केवल मुझे ही नहीं, जंगल में सभी पक्षी को पानी चाहिए। अच्छा तो चलो जंगल में सभी को पानी देते हैं। फिर जादुई मटका tuni Chidiya के साथ जंगल पहुंच गया। वहां सभी प्यासे पक्षी को जादुई मटके ने प्यास बुझाई। मुझसे मिलने वाले पानी से तुम सभी किसानी भी कर सकते हो। फिर सभी पक्षी ने मिलकर उस पानी से किसानी शुरू की और अपने लिए अनाज उगाया और इसी तरह उन सभी ने अपनी भूख भी मिटाई। यूं ही कुछ दिन बीते। फिर समय के साथ चीचू कवि के नदी में भी पानी सूखने लगा।
ये क्या हुआ, नदी का सारा पानी सूख गया। बहुत प्यास लगी है, जंगल में जाकर पक्षियों से मदद मांगती हूँ।
अरे चीचू जी, आप कैसे आना हुआ?
वो दरअसल मेरे घर के सामने नदी में पानी सूख गया है, मुझे पानी चाहिए था।
तो उस दिन अपनी नदी के पानी को लेकर बड़ा घमंड कर रही थी। छोटू तुम चुप रहो ना, जो सहायता मांगने आता है उससे ऐसी बात नहीं करते। चीचू जी कोई बात नहीं, ये पानी ले लीजिए। tuni Chidiya चीचू के किए अपमान को भूल गई और उसे पानी देकर उसकी सहायता की। कवि को अपने किए पर शर्मिंदगी हुई। बहुत समय पहले एक जंगल में tuni Chidiya रहती थी। tuni Chidiya अपने पति के साथ एक छोटे से घोंसले में रहती थी। इस जोड़े का एक नन्हा सा चूजा था जिसका छुटकू नाम था। वे पैसों से वैसे धनी तो नहीं थे, पर जितना उनके पास था उतने में ही संतुष्टि से जीते थे। tuni का पति उसी जंगल के पास में चावल की दुकान पर काम किया करता था। वो चावल की बोरियों को लॉरी से उतारना या फिर किसी का ऑर्डर आए तो उनके घर तक राइस की बोरी पहुंचाना और इसी कमाई से वो अपना परिवार चलाता था। एक दिन हर रोज की तरह दुकान पर काम खत्म कर वो अपने घर पहुंचा।
अरे tuni, क्या बात है, आज घर में ये कैसी खुशबू आ रही है? क्या खास बनाया है?
बूझो तो जानो।
मैं बता सकता तो पूछता क्यों?
आपकी मनपसंद मशरूम की सब्जी बनाई है।
अरे वाह, सच? ना जाने कितने दिनों बाद खाने वाला हूँ। वैसे मशरूम लाने के लिए तुम्हारे पास पैसे कहाँ से आए?
हर महीने आपके दिए पैसों से थोड़ा थोड़ा बचाती आई हूँ। उन्हीं पैसों से मैं छुटकू के किताबें भी खरीदती हूँ। अब इस महीने छुटकू की छुट्टियाँ लगी है ना, इसीलिए बचे हुए पैसों में मैंने तुम्हारे लिए मशरूम खरीदी।
लोगों को इस बात का भ्रम होता है कि पैसों से ही खुशियाँ आती है, पर सच कुछ और ही है tuni.
सच? भला वो क्या है?
तुम जैसी पत्नी जो पति के वेतन के बारे में नहीं सोचती, बल्कि वो जितना कमाता है उसी में जुगाड़ कर अपने घर के लिए खुशियाँ लाती है।
अरे अरे बस करो, तुम तो तारीफों के पुल बांध रहे हो। जाओ जाकर हाथ मुंह धो लो। छुटकू, खाने के लिए आ जाओ। मैं कुछ और देर खेल कर आता हूँ नमा, प्लीज नमा। बस बहुत हो गया, छुट्टियां जब से लगी है तुम्हें तो समय का पता ही नहीं चलता, दिन भर खेलते रहते हो। बस बहुत हो गया खेलना।
अरे tuni, उसे कुछ और देर खेलना है तो खेलने दो, मैं इंतजार कर लूंगा।
आप दिन भर काम कर थक गए होंगे, अगर समय पर भोजन नहीं करोगे तो कैसे चलेगा? और छुटकू तो सवेरे से खेल ही रहा है, मैंने सोचा कम से कम आपके आने पर तो आ जाएगा वापस, और आप हो कि उसे और खेलने के लिए कह रहे हो। छुटकू जल्दी आ जाओ। हाँ ठीक है माँ। फिर tuni Chidiya ने तीनों के लिए थाली परोसी। इस तरह वो छोटा सा परिवार आपस में खुशी से जी रहा था। हर रोज की तरह पति चिड़ा दुकान पर पहुंचा। लॉरी में आए नए बोरों को वो उतारकर दुकान में रख रहा था। यूं लगातार उसने कई बोरे दुकान में रखे, पर अचानक उसे कमजोरी सी महसूस होने लगी और वो चकरा कर गिर गया। तब दुकान के मालिक उसके मुंह पर पानी छिड़का और उसे होश में लाया।
अरे ये तुम्हें क्या हो गया? अभी ठीक तो थे, अचानक बेहोश कैसे हो गए?
कोई बात नहीं सेठ जी, दरअसल थोड़ी कमजोरी के कारण मैं बेहोश हो गया।
अरे काम तो होता रहेगा, तुम पहले घर जाओ और आराम करो। अगर किसी चीज की जरूरत हो तो मुझे बता देना।
हाँ पर सेठ जी, काम तो अधूरा रह गया।
मैं वो सब संभाल लूंगा, सबसे पहले तुम घर जाओ और आराम करो।
यूं सेहत बिगड़ने की वजह से चिड़ा अपने घर वापस लौटा। अरे क्या हुआ, आप काम से वापस क्यों लौटे?
दरअसल tuni, आज काम करते समय सर चकराया ऐसी।
तो चलिए जल्दी से थोड़ा आराम कर लीजिए। फिर चिड़े ने घर पर आराम किया। tuni Chidiya ने पति के लिए तरह तरह के व्यंजन बनाकर उसे खिलाए। दो दिनों तक वो घर पर ही रहा और फिर बिल्कुल ठीक हो गया।
tuni, आज मैं काम पर चला जाता हूँ।
सुनिए, देखने में नहीं लगता कि आप पूरी तरह से ठीक हो गए हो। दो दिन और आराम कर लो।
नहीं tuni, मेरी सेहत बिल्कुल ठीक है, काम नहीं करूँगा तो और आलस आएगा।
चिड़ा ये कहकर काम पर तो चला गया था, पर उससे ज्यादा काम नहीं हो पा रहा था। वो फिर से बेहोश हो गया। तब चीचू कौवा ने उसे अपने कंधे पर उठाकर घर ले गया।
तुम्हारे पति की सेहत अभी ठीक नहीं हुई थी, तुमने काम पर क्यों भेजा?
मैंने उन्हें मना किया था, पर उन्होंने ही जिद की।
पर क्या तुमने डॉक्टर को बताया?
जी नहीं।
अरे भला इतनी लापरवाही कैसे कर सकते हो? चलो कोई नहीं, मैं जाकर डॉक्टर को भेजता हूँ।
जी अच्छा। फिर चीचू कौवा ने डॉक्टर महीचिल को tuni के घर भेजा। डॉक्टर महीचिल ने tuni के पति की जांच की।
मुझे आपके पति को इंजेक्शन देना होगा। ये मैं दवाई चिट्ठी पर लिख कर दूंगा, आप जल्दी से उसे लेकर आना।
tuni Chidiya ने जल्द ही इंजेक्शन लाकर महीचिल को दे दी। डॉक्टर महीचिल ने चिड़े को इंजेक्शन दिया।
अब घबराने की जरूरत नहीं, वो ठीक हो जाएगा।
ये कहकर डॉक्टर वहां से चला गया, पर दुर्भाग्यवश उस इंजेक्शन का चिड़े पर विपरीत असर हुआ और वो चल बसा। tuni Chidiya और छुटकू बहुत रोए। tuni ने पति का अंतिम संस्कार किया। उस दिन से बेचारी tuni Chidiya ही खूब मेहनत कर अपने बेटे चिड़े की परवरिश करने लगी।